नमस्कार, मैं प्रिया, आपका स्वागत है Bihari news में। चलिए जानते हैं देश विदेश की ग्यारह प्रमुख खबरों को। Gurugram से Darbhanga तक साइकिल से सफर करने वाली की कहानी सुनकर हैरान हुई Ivanka Trump. covid-19 की वजह से पूरे देश में बंद का माहौल है, मगर प्रवासियों की आवाजाही लगातार जारी है। इसी क्रम में कुछ दिनों पहले Gurugram से साइकिल पर अपने पिता को बिठाकर बिहार के Darbhanga जिले पहुंची थी, जिसकी चर्चा अब देश के साथ साथ विदेश में भी होने लगी है। हाल ही में अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की बेटी Ivanka Trump ने ट्वीट करके ज्योति की तारीफ की है, जिसके तहत उन्होंने उसकी एक तस्वीर को शेयर करते हुए लिखा है कि ज्योति का पिता को लेकर साइकिल पर इतना लंबा सफर तय करना भारतीयों की सहनशीलता को और असीम को दर्शाता है। आपको बता दें, covid-19 की वजह से बंद के माहौल में खाने पीने की समस्या को देखते हुए Darbhanga की ज्योति ने अपने पिता को बिठाकर बारह सौ किलोमीटर का रास्ता आठ दिनों में तय किया था। वहीं ज्योति ने हर दिन सौ से डेढ़ सौ किलोमीटर साइकिल चलाकर Darbhanga तक का सफर तय किया था, जिसके बाद बिहार में भी कई नेताओं ने ज्योति को सम्मानित करने का ऐलान जारी किया था। वहीं बीते दिन अखिलेश यादव ने भी ज्योति को एक लाख रुपए की सहायता देने का ऐलान किया था। Delhi High Court ने किराए में छूट को लेकर सुनाया अहम फैसला। covid-19 की वजह से आए दिन तमाम तरह की समस्याएं सुनने में आती है, जिसमें आए दिन किराएदारों और मकान मालिकों के बीच रेंट को लेकर कहासुनी का सिलसिला भी सुनने में आता रहता है। इसी को ध्यान में रखते हुए अब Delhi High Court ने एक अहम फैसला सुनाया है। हाईकोर्ट ने covid-19 के माहौल में किराए से छूट पर माफी की मांगों को निपटारे के लिए कुछ पैरामीटर तय कर दिए हैं, जिसके तहत मकान मालिक और किराएदार के बीच का रिश्ता कई तरीके का हो सकता है, या तो कॉन्ट्रैक्ट से बंधे होते हैं या फिर नियमों से। कॉन्ट्रैक्ट वाले मामले में पक्षकारों के हक अधिकार उसी कॉन्ट्रैक्ट के शर्तों और नियमों के आधार पर तय होंगी। किराए में माफी छूट एग्रीमेंट के शर्तों के हिसाब से मिल सकती है, जिस पर हाईकोर्ट ने साफ किया है कि अप्रत्याशित आपदा का क्लॉज इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट अठारह सौ बहत्तर के तहत मान्य है। यानी कि कोर्ट ने सीधे साफ तौर पर कह दिया है कि मूलभूत सिद्धांत यही है कि यदि कॉन्ट्रैक्ट में किराए के छूट की बात देने वाला कोई क्लॉज है तभी एक किराएदार को उसके लिए दावा करने का हक है। अगर वह किराएदार वहीं बने रहना चाहता है तो उसे मकान मालिक या उसके मासिक किराए का भुगतान करना ही होगा, जिसके बाद हाईकोर्ट के किराएदारों की याचिका को खारिज कर दिया है। Amazon जल्द ही पचास हजार लोगों को देगा नौकरी। covid-19 की वजह से पूरी दुनिया अस्त व्यस्त नजर आ रही है। वहीं अर्थव्यवस्था पूरी तरीके से सड़कों पर आ गई है और सभी कंपनियां बंद थीं। इसी क्रम में ई कॉमर्स कंपनी भी covid-19 की चपेट में नजर आ रही थी। हालांकि अब केंद्र सरकार द्वारा दिए गए छूट के अनुसार ई कॉमर्स कंपनियों ने घर घर सामान पहुंचाने की सेवा शुरू कर दी है, जिसके तहत ई कॉमर्स कंपनी ने लोगों को नौकरी देने का भी फैसला किया है। बंद के कारण काफी ज्यादा परेशानी बढ़ी थी और डिमांड भी अब जाकर के बढ़ गई है, जिसको डिमांड पूरा करने के लिए अब Amazon को भारी संख्या में लोगों की जरूरत है, जिसके तहत लोगों को डिलीवरी नेटवर्क में शामिल करने की तैयारी की गई है। पूरे देश में अठारह मई से बंद के चौथे चरण की शुरुआत हो गई थी, जो इकतीस मई तक जारी रहेगी। हालांकि बंद के चौथे चरण में ई कॉमर्स को ग्रीन, ऑरेंज, रेड तीनों जोन में जरूरी और गैर जरूरी दोनों सामानों की डिलीवरी की इजाजत मिल गई है। इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक सामानों की भी डिलीवरी कर सकते हैं। ऐसे में डिमांड में अचानक जबरदस्त तेजी आई है।
covid-19 के माहौल में चीन ने 3D news anchor को किया लॉन्च। चीन में दुनिया की पहली 3D news anchor को लॉन्च कर दिया है। सरकारी समाचार एजेंसी ने आधुनिक तकनीक का इस्तेमाल करते हुए यह कर दिखाया है। 3D तकनीक के चलने वाली एंकर दुनिया की पहली न्यूज एंकर बन गई है। खबरों की माने तो चीनी के सरकार एजेंसी शिन्हुआ ने artificial intelligence 3D news anchor को शामिल किया है। वर्चुअल प्रस्तोता को लाइन में 3D anchor अपने आप में एक अनोखा प्रयोग है। यह एंकर आसानी से घूम सकती है और अपने चेहरे के पेचीदा उभार को डिस्प्ले कर सकती है। अपने बालों और लिबास के स्टाइल में तब्दील भी कर सकती है। इतना ही नहीं, इंसानी आवाज को भी यह नकल उतार सकती है। खबरों की माने तो भविष्य में खबरों को पेश करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। Anurag Thakur ने covid-19 माहौल में महत्वपूर्ण कदम उठाए जाने का जारी किया बयान। वित्त राज्य मंत्री Anurag Thakur ने बीते दिन covid-19 के बढ़ते मामले को देखते हुए सभी आम नागरिकों को आश्वस्त करते हुए covid-19 की वजह से पैदा हुई स्थिति से निपटने के लिए अहम कदम उठाए जाने की बात कही थी, जिसके तहत उन्होंने कहा कि सरकार कुछ समय के लिए ही रुकी है। अर्थव्यवस्था को उबारने और आत्मनिर्भर भारत बनाने को अभी और भी उपाय की घोषणा की जाएगी। इसके साथ ही उन्होंने यह भी संकेत दिया कि covid-19 से प्रभावित क्षेत्रों के लिए आगामी दिनों में और भी घोषणा की जाएगी। शुरू होने के साथ ही लोगों की समस्या को दूर करने के लिए कई अहम कदम उठाए गए हैं। बीते दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के निर्देश में सरकार ने 20 लाख करोड़ रुपए के पैकेज की घोषणा भी की थी। हमने सबसे पहले विभिन्न अनुपालन नियमों में ढील दी है। वहीं दूसरा एक दशमलव सात शून्य लाख करोड़ रुपए का प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज और तीसरा 20 लाख करोड़ रुपए का आर्थिक प्रोत्साहन पैकेज भी जारी किया है, लेकिन अभी अंत नहीं है। आने वाले समय में और भी सुविधाएं लोगों को मुहैया करवाई जाएंगी। SBI Bank के खुलने के समय में हुआ बदलाव। SBI खाता धारकों के लिए अहम सूचना। SBI ने अपने ब्रांच को खोलने और बंद होने के समय में बदलाव किया है, जिसके तहत SBI की वेबसाइट पर दी गई जानकारी साझा की गई है, जिसके मुताबिक बैंक में ब्रांच खोलने का समय सुबह साढ़े ग्यारह बजे रख दिया गया है। इसके साथ ही ब्रांच में आने के बजाय लोगों से digital चैनलों का इस्तेमाल करने की अपील की गई है। वहीं सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन करते हुए SBI ने अपने स्टाफ को भी घटाया है। वहीं SBI के मैनेजिंग डायरेक्टर पी के गुप्ता ने बताया कि कई राज्यों में हमने अपनी शाखाओं को खोलने और बंद करने के समय पर कुछ रोक लगाई है। कुछ राज्यों में यह समय सुबह सात बजे से दस बजे तक ही है, कुछ जगहों पर आठ से ग्यारह बजे के, वहीं कहीं कहीं पर दस से दो बजे तक का समय निर्धारित किया गया है। प्रवासी मजदूरों के जज्बे को Rahul Gandhi ने किया सलाम। प्रवासी मजदूरों की स्थिति को लेकर कांग्रेस काफी ज्यादा गंभीर नजर आ रही है। सोलह मई को जहां Rahul Gandhi ने प्रवासी मजदूरों से दिल्ली में मुलाकात की थी, वहीं मदद का भरोसा दिलाया था, साथ ही खाने और पीने के सामान भी मुहैया करवाए थे। वहीं अब कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi ने मजदूरों की दयनीय स्थिति को लेकर एक डॉक्यूमेंट्री जारी की है, जिसके तहत उन्होंने पहले ट्वीट करके इस बात की जानकारी देते हुए कहा है कि वह मजदूर के जज्बे को सलाम करने के लिए उनकी इच्छा शक्ति और कहानियों के लिए इस डॉक्यूमेंट्री को जारी कर रहे हैं। आपको बता दें, इससे पहले Rahul Gandhi झांसी के रहने वाले एक परिवार से मिलने पहुंचे थे, क्योंकि बंद की वजह से पूरा परिवार पैदल ही हरियाणा से झांसी के लिए निकल पड़ा था। मुलाकात के दौरान राहुल ने मजदूरों से पूछा था कि वह सरकार को क्या सुझाव देना चाहते हैं। ऐसे में कुछ मजदूरों ने कहा कि जो लोग घर जाना चाहते हैं बस उन्हें सरकार घर पहुंचा दे।
AIIMS के शेल्टर होम में मिले 21 covid-19 पॉजिटिव। covid-19 लगातार अपने प्रभाव बढ़ाते जा रहा है। वहीं इसी क्रम में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान भी अब covid-19 की चपेट में आने लगा है। AIIMS में इलाज के लिए आने वाले और उनके साथ आ रहे परिवारजन covid-19 से पॉजिटिव पाए जा रहे हैं। अब तक 21 ऐसे लोगों की पहचान हो चुकी है जिनमें संक्रमण पॉजिटिव पाया गया है, जिसकी जानकारी शेल्टर होम में रह रहे सभी covid-19 के अधिकारियों को बता दिया गया है। खबरों की माने तो शेल्टर होम में रह रहे उन इक्कीस मरीजों को covid-19 पॉजिटिव पाया गया जो पहले से ही अन्य समस्याओं का इलाज करवा रहे थे। हालांकि इक्कीस मरीजों में covid-19 पॉजिटिव पाए जाने के बाद अन्य मरीजों के टेस्ट की प्रक्रिया में तेजी लाई गई है। आर्थिक पैकेज को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंत्रियों को दिया आदेश। कुछ दिनों पहले देश के संबोधन के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 20 लाख करोड़ रुपए के आर्थिक पैकेज की घोषणा की थी, जिसके बाद अब उसके क्रियान्वयन में केंद्र सरकार जुट गई है, जिसके तहत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंत्रियों को आदेश जारी करते हुए आयोजित कैबिनेट की बैठक में यह कहा है कि सरकार ने सभी क्षेत्रों के लिए जो आर्थिक पैकेज की घोषणा की है उसे जमीन पर उतारना जरूरी है। उसका फायदा जन जन को मिलेगा। हमें सुनिश्चित करना होगा इसकी जानकारी ग्राउंड तक पहुंचाने की जिम्मेदारी अधिकारियों की है। इतना ही नहीं, आयोजित इस बैठक में प्रधानमंत्री कार्यालय ने covid-19 को लेकर एक प्रेजेंटेशन भी दिया। इस प्रेजेंटेशन में कैबिनेट मंत्रियों को covid-19 के मौजूदा हालात की जानकारी दी गई। एलन बॉर्डर ने टी ट्वेंटी विश्व कप को आईपीएल से ज्यादा महत्व देने की कही बात। ऑस्ट्रेलिया के पूर्व कप्तान एलन बॉर्डर ने विश्व कप को आईपीएल के ऊपर महत्व दिए जाने की बात कही है, जिसके तहत बॉर्डर ने एक मीडिया से बातचीत के दौरान कहा है कि मैं इससे खुश नहीं हूं। स्थानीय टूर्नामेंट की तुलना में विश्व कप को ज्यादा महत्व दी जानी चाहिए, इसलिए मुझे लगता है कि टी ट्वेंटी विश्व कप का आयोजन अगर होता है तो आईपीएल नहीं होना चाहिए। मैं इस फैसले पर सवाल उठाऊंगा। यह सिर्फ पैसे खींचने वाली चीज है, नहीं है क्या? उन्होंने आगे कहा कि अगर आईपीएल टी ट्वेंटी विश्व का प्राथमिक मिल जाती है तो यह बड़ा उदाहरण होगा। पूर्ण सदस्यों को अपने खिलाड़ियों से आईपीएल में हिस्सा नहीं लेने की बात कहनी चाहिए। आपको बता दें, covid-19 की वजह से इस साल उनतीस मार्च से शुरू होने वाले आईपीएल को स्थगित कर दिया गया था। वहीं बीसीसीआई ने इसे सितंबर से नवंबर के बीच में आयोजित करवाने का विचार विमर्श किया है, लेकिन इस दौरान ऑस्ट्रेलिया में टी ट्वेंटी विश्व कप का आयोजन भी होना है। ऐसे में एलन बॉर्डर ने अपना बयान जारी किया है। फुकरे तीन में covid-19 की स्थिति के कुछ हिस्से आएंगे नजर। फिल्मकार मृगदीप सिंह लामा ने कहा है कि वह अपनी फुकरे के तीसरे भाग में covid-19 की स्थिति पर कुछ सीन्स को डालना चाह रहे हैं। लामा ने कहा है कि पुराने दो भाग 2003 में आई फुकरे और 2017 में आई फुकरे रिटर्न्स की तरह जबरदस्त मनोरंजन होगा और यह फिल्म सामाजिक सीख देगी। वहीं उन्होंने कहा है कि इस फिल्म से एक कड़ा संदेश जाएगा जिसे लोग याद रखेंगे और यह मजाकिया अंदाज में परोसा जाएगा। मूल कहानी में इसका जिक्र नहीं था, लेकिन अभी हमने इस पर चर्चा की है। हमें उम्मीद है कि हम जल्द ही कुछ बना लेंगे, बस हमें सही विचार की तलाश है। उन्होंने आगे कहा कि बंद के पहले ही उन्होंने फिल्म पर काम करना शुरू कर दिया था। बंद की वजह से फिल्म बीच में थोड़ी रुक गई थी, मगर अब फिर से शुरू किया जा रहा है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, दूसरे राज्य में प्रवासियों को वापस लाने के लिए आपके अनुसार क्या सरकार की तरफ से की गई पहल काफी है या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।